नमस्कार बुलंद भार देख रहे हैं आप शाम के साड़े छै बच चुके हैं और 115 दिन भार चोड़ो यातरा का यहीं पर खतम होने वाला है यह लास्ट पुएंट है सबसे आगे देख सकते हैं आप इंडियन डैसनल कॉंग्रेस का बैंड आप देख पा रहे होंगे और यह नहीं वो गाओं है जहां पर आज की यातरा समाप्त होने वाली है इसके पीछे आप तमाम भात यातरी आ का जो भी काफिला है वो देख पाएंगे बैदल भात यातरी आते हुए और इसके पीछे आप देख सकते हैं स्कोटी वहन हर्यानःव फुलिसका और इसके फीछे ज राहुल गांधी का आज 115 दिन अंबाला में खतम होता हुआ लास्ट पॉइंट की तरफ राहुल गांधी अगरसर होते वे समसी आगे आप देख सकते हैं जैमर लगी जो फोर्चुनर है उसको आप देख पा रहे होंगे इसके पीछे जो वाहन है जो नेशनल मीडिया के लिए होता है वह आप देख पा रहे होंगे जो नेशनल मीडिया के लिए भातिया राश्टा कॉंग्रेस की तरफ से चलता है मिले साथ आप आपने देखा बहुत परशाहिंदिक भी इस गाड़ी वे सुवार था और और अलगांधी के साथ बने वे हैं इसके पीछे भारत यातरी आते हुए आप देख पा रहे होंगे भारतिय वयूस festa गें यहांबर भारत यातरी दिख रहे हैं और पूररी जोस बारति यातरा के समापन की तरफ बढ़ते हुए और पूरी जोस के साथ नारे लगाते हुए भारत यातरी आज की इस यातरा के समापन की तरफ बढ़ते हुए और आप देख सकते हैं आई एन सी का ओफिशल ब्रोड़कास्ट वाला भीकल भी आगा है उसके पीछे राहुल गांधी भी आपको जल दिखाए देंगे क्योंकि पहला स्कूर्टीडी खतम हो चका है लोग आप देख सकते हैं कितने खुस हैं ग्रामीन जिस गाओं के ग्रामीन है राहूल गांदी को रिशफिव करने के लिए कितने खूश नजर आ रहे हैं वह आप देख पाए रहे हैं यहाँ से और पहला स्कोर्टीडी शुरू होता हुआ पहला स्कोर्टीडी में जो रश्चा होता है उसको महिला पुलिस अधिकारियों ने धामा है और सुरक्षा के तमाम परभन यहाँ पे किये गए हैं पहला स्कोर्टीडी देख सकते हैं आप ये पहला स्कोर्टीडी होता है इसके बाद दूसरे स्कोर्टीडी में राहुल गांधी जी होते है आप देख सकते हैं दूसरा स्कोर्टीडी यहाँ पे सुरू होता हुआ राहुल गांधी के वैलकम के लिए जोरतार नारे लगते हुए रनदीव सिंग सुर्जेवाला जी को आप देख सकते हैं और इस सरकल में जल्द ही मुझे दिखाई दे रहा है पीछे राहूल गांदी जी आते वे सफेटी सट में शाम का साड़े छै बजे का समय हो चुका है और वो इस कडाके की ठंड में लगातार बने हुए हैं और यत्र राहूल जी राहूल जी आप देख सकते हैं राहूल गांदी को एक छोटी बच्ची के साथ यात्रा के आखरी पड़ाओ पर आज की यात्रा के आखरी पड़ाओ की इतरा बढ़ते हुए लोगों का हुजूम उनको किस तरह से फोलो किया हुआ हुआ है वो भी आप देख सक खतम करकर एक असली आजादी इस देश में लाने के लिए नफरत मिटाने के लिए लोगों को फिर से एक सवस्थ लोकतंतर की इस देश में स्थाबना के लिए कितने लोग कितनी भारी भड़कम भीड राहूल गांधी के साथ पैदल चल रही है आज ये यात्रा का आज की यात अंत होते हुई अंधेरे में कडाके की ठंड में आपने देखा कि राहूल गांधी किस तरीके से सिर्फ उसी टीशर्ट में उसी सफेर टीशर्ट में लगातार चल रहे हैं और ये काफिला काफी लंबा है पीछे जो विकल्स का काफिला है क्योंकि इस समय तक काफी ठंड हो लोगों के वहन ही वहन दिखाए दे रहे हैं और इन वहनों के बगल से पैदल भारत यात्री आपको दिखाए दे रहे होंगे पैदल चलकर रहूल गांधी के साथ कदम से कदम मिलाते हैं भारत यात्री आगे के तरह बढ़ रहे हैं यहां से कुछी दूर अंबाला केंट मे होल्ट है आज की भारत यात्रा का वहाँ पर होने के बाद 166 दिन में 166 दिन में भारत यात्रा परवेश करेगी और आप देख सकते हैं ग्रामिंड लोकल इन्हों ने राहुल गांदी का यहां पर सवाकत किया और काफी जो सिले भरे सवाकत के बाद राहुल गांदी जी इस से आज की भारत यात्रा का अंत करते हैं और यहां के लोकल ग्रामिंड बहुत ही उत्षादी है राहुल गांदी का वैलकम करने के लिए आज की पद्यात्रा का एक सो पंद्रवा दिन का राहुल गांधी का आखरी पड़ाओ था और उन्होंने एक सो पंद्रवा दिन भार यातिरा का कि इस तरीके से नहीं का गांदी आप देखने को ऐसा ना पना देखने को बनता है राहूल गांदी की यातरा का 15 दिन का आखरी पड़ाओ आपने देखा बड़ाई ग्रम जौस्ति के साथ ग्रामिन उनका स्वागत किया आज की इस वीडियो में इतना है आप देख रहेते बुलंद बात नमस्कार